का हम रुख कर लेते हैं, जो रिएक्शंस आ रहे हैं वो लगातार हम आपको सुनाई रहे हैं। इस वक्त भुवन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं समाजवादी पार्टी से। भुवन जी, बहुत स्वागत है आपका। अब मैं आपका रिएक्शन चाहूंगी क्योंकि तीन चीजें यहां से क्लियरली समझ आ रही हैं अगर देखा जाए इस समारोह को। पहली तो जो पटना में हुआ, कहीं ना कहीं उसके जवाब के तौर पर यह समारोह देखा जा रहा है, जो यहां से एकता NDA की नजर आ रही है। दूसरी चीज ये कि वोट बैंक पर भी नजर है बीजेपी की, कुर्मी वोट बैंक की अगर हम बात करें तो उस पर कहीं ना कहीं उसे साधने की भी कोशिश हो रही है। यानी पूरा का पूरा सियासी गणित है, उसको समझा जाए तो ऐसी भी तस्वीर निकलती हुई यहां से नजर आ रही है। तीसरा संदेश ये भी है कि अगर हमारे साथ कोई दल आकर मिल रहा है तो हम उसका बराबर संदेश कहीं ना कहीं यहां से पहुंचाने की कोशिश है कि उसको उतनी ही तवज्जो दी जाती है। चौथा एक और ये संदेश भी कहीं ना कहीं दिखाने की कोशिश है कि हम असली हितैषी हैं पिछड़ों के। तो आप कैसे इस पूरे सिनेरियो को, इस समारोह को देख रहे हैं और जो आज तस्वीर निकलकर सामने आने वाली है NDA की तरफ से, उसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, पहले आज इस समारोह को समझने से पहले हमें सोनेलाल पटेल जी को याद करना चाहिए।
हम्म।
और जब हम सोनेलाल पटेल जी को याद करते हैं तो हम ये पाते हैं कि पूरा जीवन उनका सामाजिक न्याय की लड़ाई को लड़ने के लिए और जाति जनगणना की मांग को लेकर वो लोग पूरे जीवन संघर्ष करते रहे।
हम्म।
आज इस लड़ाई को कौन लड़ रहा है, अगर हम उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में समझना चाहे तो केवल केवल समाजवादी पार्टी के नेता माननीय अखिलेश यादव जी उस लड़ाई को लड़ते हुए दिखाई दे। और मैं आपको बताना चाहता हूं, उनकी जो धर्म पत्नी है वो निश्चित तौर पे कमेरावादी की अध्यक्ष भी है।
हम्म।
उनकी विचारधारा, उनकी लड़ाई वो माननीय अखिलेश यादव जी के साथ मिलकर लड़ रही है। तो निश्चित तौर पे जब हम इन महापुरुषों को याद करते हैं तो हमें याद करना पड़ेगा कि उनकी लड़ाई क्या थी। और आज उत्तर प्रदेश वो दृश्य को कभी नहीं भूल पाता कि आदरणीय सोनेलाल पटेल जी की धर्मपत्नी जी जब समाजवादी पार्टी कार्यालय में आते हैं तो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सम्मान पूर्वक अपनी सीट उनको दे देते हैं और अन्य लोगों की सामान्य सीटों में बैठने का वो काम करते हैं।
हम्म।
तो ये ये सोनेलाल पटेल जी को हमारा जो समर्पण है, उनकी जो विचारधारा को हमारा सम्मान है, हम इस रूप में देखते हैं।
हम्म।
और रही बात भारतीय जनता पार्टी के महागठबंधन की, मैं निश्चित तौर पे मैं आज याद कर रहा हूं बिहार के वी आई पी पार्टी के जो मुकेश सहनी साहब हैं, उनके चार में से विधायक खाने का काम करा, लोक जनशक्ति पार्टी के चार में से तीन सांसद खाने का काम करा।
हम्म।
तो निश्चित तौर पे आज राजनीति के रूप में मैं पाता हूं भारतीय जनता पार्टी ऐसी भस्मासुर बन गई है जिसके हाथ पे सर रख देती है, जिसको साथ ले लेती है, उसे ही पहले खत्म करने का काम करती है।
हम्म।
निश्चित तौर पर यह देश और प्रदेश के लिए अच्छी भावना नहीं है। और आज एक चिट्ठी का जिक्र यहाँ पर हो रहा था आपके चैनल में, मैं बताना चाहता हूँ लड़ाई है लोकतंत्र की, कि उनको जो उन्होंने बुक करा, उनको कार्यक्रम करना, वो भी सोनेलाल पटेल जी को सम्मानित करना चाहती थी हमारी माता श्री और उनकी धर्मपत्नी, लेकिन उनको सरकार ने लोकतंत्र की हत्या करके उस भवन को then ना देने का काम करा।
हम्म।
निश्चित तौर पर आज ये लड़ाई और बड़ी हो जाती है और हम हमें गर्व है, हम समाजवादी पार्टी के और
लेकिन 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 भुवन जी, जो आरोप आप लगा रहे हैं कि ठीक है पहले जो साथ देते हैं उन्हीं का खात्मा करती है पार्टी, फिर ऐसे आरोप तो आप पर भी लगे। ओम प्रकाश राजभर ने भी तो आपका साथ दिया था ना, उन्होंने भी फिर इस तरह के आरोप तो उन्होंने भी आपके प्रति नाराजगी जाहिर की, वो भी तो देखना होगा ना फिर।
देखिए, आपकी बात को मैं बड़ी करते हुए जरूर बताना चाहता हूँ, इस बात का जवाब देना चाहता हूँ।
हाँ।
आदरणीय राजभर जी साथ रहकर भी जब विपक्ष की भूमिका अदा करने लगे, आपका कोई मित्र है और विपक्ष की भूमिका अदा करने लगे तो निश्चित तौर पर तलाक होना स्वाभाविक होता है।
हम्म हम्म
आपका काम, आप गठबंधन की मजबूती के लिए काम करते, लेकिन जो गठबंधन के बड़े नेता है उत्तर प्रदेश के जननायक है माननीय अखिलेश यादव जी, उनके खिलाफत करने लगते हैं तो निश्चित तौर पे ये उनका भाव भी है।
हम्म ठीक है ठीक ठीक है अशोक जी, जल्दी से आप जवाब दे दीजिए। एक तो आपने परमिशन भी नहीं दी, आ, क्योंकि यहां पर आप देखिए अपना दल कमेरावादी करना चाहती थी इस कार्यक्रम को, तो यहां आपने उन्हें एक तो करने नहीं दिया। आप सपा दफ्तर में कार्यक्रम करने वाली है पल्लवी पटेल, लोकतंत्र की हत्या आपने कर दी, इस तरह का आरोप आप पर लगा रहे हैं भुवन जी। दूसरी चीज, आपने जिस बात का जिक्र किया कि भैया हम वाकई तवज्जो देते हैं जो दल हमारे साथ रहते, तो उस पर भी कह रहे हैं कि आपके साथ जो आते हैं पहले आप उसी को खत्म करते हैं।
कि अब देखिए, ये तो सामने दिखाई दे रहा है कि अखिलेश इतना सम्मान करते हैं कि पहले अपने चाचा को भगाए, फिर अपने पिता को बेइज्जत करने का काम सरेआम मंच पर किया।
हाँ, हाँ,
ये बड़ा सम्मान करते हैं अखिलेश जी। और अभी इस तरह से आ, आ, इन्होंने जिस तरह से ओम प्रकाश राजभर के साथ किया, ये ये दिखावे वाले लोग हैं।
हाँ,
ये अपने साथ स्वामी प्रसाद मौर्य के ले लेके कट्टर हिंदू बनने का काम अभी कर रहे थे, कभी मुसलमान बनने का काम करते हैं।
हम्म हम्म
आ, वो उनके ऊपर राम भक्तों के ऊपर लहू से सरयू की धरती को लाल करके उत्तर प्रदेश के लोग जानते हैं कि अगर स्वाभाविक गठबंधन किसी के साथ है तो भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
हम्म
आया
लेकिन लेकिन वो तो लोक जनशक्ति पार्टी का भी जिक्र कर रहे हैं, मुकेश सहनी की पार्टी का भी जिक्र कर रहे हैं कि बिहार में आपने क्या किया, उसका भी जवाब दे दीजिए फिर।
देखिए, निश्चित तौर पे आपको बता दें कि हमारे साथ जो लोग गठबंधन में थे अब अगर नहीं है तो वो दुखी है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
हमारे साथ जो लोग हैं आज सुखी हैं। हम हम तो अगले पिछड़े की बात नहीं करते, हिंदू मुसलमान की बात भी नहीं करते। हम तो पांडा मुसलमानों का भी सम्मेलन करके उनके पिछड़ेपन को दूर करने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म
हमारे ऊपर जनता को विश्वास है। अब अखिलेश जी।
भुवन जी जल्दी से जवाब आपका। भुवन जी।
और मैं आपको बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ कि देखिए, आज लोकतंत्र का प्रश्न हमारा तो नहीं है, अब तो उठा ही रहे माननीय अखिलेश यादव के नेतृत्व में। जब आजाद भारत में बहुत सारे प्रधानमंत्री हुए, भाजपा के हुए, कांग्रेस के हुए, समाजवादी विचारधारा के हुए, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि विदेश में भारत जो जननी है लोकतंत्र का, उस लोकतंत्र में प्रश्न होने लगे।
हम्म
आज किस किस और किस दिशा में भारतीय जनता पार्टी हमारे लोकतंत्र को ले गई है और अल्पसंख्यकों की क्या स्थिति है, विदेशों में प्रश्न पूछे जाने लगे। तो निश्चित तौर पे जो भारतीय जनता पार्टी का नौ साल शासन है और छह साल का जो हम यहाँ पर शासन पा रहे हैं, निश्चित तौर पे लोकतंत्र के लिए, संविधान के लिए, देश के लिए, राज्य के लिए ये एक अच्छा संकेत नहीं हो सकता।
ठीक है, अशोक जी बोल रहे हैं। अशोक जल्दी से आपका रिएक्शन मैं चाहूंगी, फिर नीतीश हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अशोक जी जल्दी से आप बात रखिए।
देखिए, पूरे दुनिया में नौ साल में अग्रणी नेता के रूप में मोदी जी ने अपने को स्थापित किया है।
हम्म
जिस तरह सहजता के साथ उन्होंने धारा तीन सौ सत्तर, तलाक और जिस तरह से कोरोना संक्रमण काल में काम किया है, निश्चित तौर पे हम कह सकते हैं कि मोदी जी आज पूरे दुनिया में एक सशक्त नेता के रूप में भारत के गौरव को बढ़ा रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक।
अखिलेश और सैफई।